हाय गाइस, मैं हूं आमरीन, amreenkaashiyana में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूं। आज मैं बनाने जा रही हूं egg fried rice, जो कि आप टिफ़िन बॉक्स के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है। चलिए चलते बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक पैन लिया, उसमें दो चम्मच तेल गरम किया। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, तब मैंने दो अंडे को ऐसे बस फोड़ के डाल दिया है और बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे। जब वो थोड़ा सा एक साइड से टाइट हो जाएगा ना, तब बस इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देंगे। बस हल्का सा ऐसे मिला के, और मैंने इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया एकदम लो फ्लेम पे। फिर इसके बाद मैंने एक चौथाई चम्मच इस पर ऐसे ही पूरा नमक छिड़क दिया है और इसमें इसको मैंने बिल्कुल भी छिड़ा नहीं है। बस ये थोड़ा सा टाइट होने के बाद में मैंने इसको कोई भी स्पून के हेल्प से आप इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हैं। देखिए मैंने ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है। बहुत ही अच्छे से ये पक भी चुका है और बहुत ज़्यादा मैश ही नहीं करना है, बस इसको ऐसे ही इतने इतने टुकड़ों में करना है। उसके बाद मैंने इसको साइड पे कर दिया है। फिर इसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें तीन चम्मच तेल गरम किया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब मैंने एक चम्मच चॉप करा हुआ लहसुन की डाला है और इसको बिल्कुल महीन महीन चॉप कर लिया था और एक चौथाई चम्मच ज़ीरा डाला है। डाल के अच्छे से ज़ीरा चटकने तक वेट करेंगे। उसके बाद दो बड़े चम्मच चॉप करा हुआ प्याज डाला है, जिसको बिल्कुल महीन महीन ऐसे चॉप कर लिया है। इसको अच्छे से सौते करेंगे ट्रांसलूसेंट होने तक। और जब ये प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाएगी ना, तब मैं इसमें सारी सब्जियां डालूंगी। प्याज हमारी ऑलमोस्ट ट्रांसलूसेंट हो गई है। तब मैंने डाला तीन बड़े चम्मच गाजर, तीन बड़े चम्मच शिमला मिर्च और तीन बड़े चम्मच चॉप करा हुआ टमाटर। अगर आपके पास पनीर है तो आप पनीर पनीर भी डाल सकते हैं, या आपके पास बीन्स है तो आप बीन्स भी डाल सकते हैं। बस इसको थोड़ा सा सौते करेंगे। थोड़ा सौते करने के बाद मैंने डाला आधा चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक बड़े चम्मच सोया सॉस, एक बड़े चम्मच विनेगर और दो चम्मच मैंने कॉर्न डाला है। मेरे पास कॉर्न था, और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक पैकेट मैगी मसाला डाल के बस इसको अच्छे से सौते करेंगे। बस मैंने लगभग इसको पाँच मिनट के लिए सौते किया था, बहुत ज़्यादा पकाया नहीं था। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी फ्लेम हाई कर दी थी, क्योंकि ये सब्जियों से जो भी पानी छोड़ेगा ना वो बहुत जल्दी से जल जाएगा पानी, नहीं तो सब्जियाँ गल जाएंगी पानी को जलाने के चक्कर में। फिर मैंने यहाँ पे दो कप बॉईल करा हुआ राइस रखा है। चावल को मैंने नमक डाल के उबाल लिया था एक, और बस सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब बहुत अच्छे से सारे मिक्स हो जाएगा ना, तब मैंने जो अंडा फ्राई किया था ना उसको यहाँ पे डाल देंगे। डाल के उसको भी मिक्स कर देंगे। बन गई हमारी फ्राई राइस। अब अच्छे से मिक्स करके अब बस इसके बाद सर्व कर लेंगे। सिंपल थी ना हमारी रेसिपी, और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। Bye guys.